नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आप सभी का स्वागत है। बागेश्वर धाम के पंडित धीरेन्द्र शास्त्री के खिलाफ उज्जैन में कलचुरी कलाल और कई अलग अलग समाज के प्रतिनिधियों ने मोर्चा खोल दिया है। पुलिस अधीक्षक से FIR दर्ज करने की मांग की गई है। यह विवाद भगवान सहस्त्रबाहु के खिलाफ टिप्पणी को लेकर गहराया है। समाज के लोगों ने आगे भी प्रदर्शन जारी रखने की चेतावनी दी है। कलचुरी कलाल और पोरवाल समाज के लिए धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री की भगवान सहस्त्रबाहु के खिलाफ की गई टिप्पणियों से नाराज हैं। वो उनके खिलाफ प्रदेश भर में प्रदर्शन कर रहे हैं। सोमवार को कलचुरी कलाल पोरवाल चौक से कई अलग अलग समाज के प्रतिनिधियों ने पुलिस कंट्रोल रूम पहुंचकर पंडित धीरेन्द्र शास्त्री के खिलाफ नारेबाजी की है। समाज के लोगों के प्रतिनिधि मंडल ने उनके खिलाफ FIR दर्ज करने के लिए पुलिस अधीक्षक सचिन शर्मा के नाम पर ज्ञापन सौंपा। प्रदर्शनकारियों में शामिल भरत पोरवाल ने बताया कि पंडित धीरेन्द्र शास्त्री कथावाचक होकर भगवान सहस्त्रबाहु के खिलाफ अशोभनीय टिप्पणी कर रहे हैं। उन्होंने पंडित धीरेन्द्र शास्त्री के खिलाफ FIR दर्ज नहीं होने पर आगे आंदोलन की चेतावनी भी दी है। प्रतिनिधिमंडल में शामिल लोगों ने काफी देर तक पुलिस कंट्रोल रूम पर नारेबाजी भी की। प्रतिनिधिमंडल में शामिल लोगों का कहना था कि पंडित धीरेन्द्र शास्त्री धोखेबाज हैं, वे दरबार लगाकर लोगों को अपने जाल में फंसाते हैं। प्रदर्शनकारियों ने यहां तक चेतावनी दे डाली है कि उन्हें मौका मिलेगा तो वे पंडित धीरेन्द्र शास्त्री का मुंह तक काला करेंगे। भरत पोरवाल ने बताया कि कथावाचक को सभी धर्म और सभी देवी देवताओं का सम्मान करना चाहिए, लेकिन पंडित धीरेन्द्र शास्त्री ऐसे पहले कथावाचक हैं जो भगवान सहस्त्रबाहु का अपमान करते हुए टिप्पणी कर रहे हैं, इसलिए उन्हें पूरा समाज प्रदर्शन कर सबक सिखा रहा है। उन्होंने यह भी आह्वान किया है कि समाज के लोग अपने अपने थाना क्षेत्रों में पंडित धीरेन्द्र शास्त्री के खिलाफ शिकायत दर्ज कराएं।